Friends, welcome to my YouTube channel AV Academy. दोस्तों मैं हूं श्वेता और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल AV Academy के साथ। दोस्तों आज का क्लास हमारा बीपीएससी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की होगी, जिसमें आज हम लोग बिहार स्पेशल में बिहार के भूगोल के बारे में पढ़ेंगे। यह क्लासेस आपके एग्जामिनेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो क्लास को बीच में स्किप मत कीजिएगा, रोजाना क्लास करने की कोशिश कीजिएगा। यह जितने भी क्लासेस में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिगार्डिंग प्रोवाइड करवा रही हूँ, यह आपके आने वाले एग्जामिनेशंस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसमें हम लोगों ने आ, क्या कहते हैं, वर्ल्ड geography और indian geography की क्लासेस को कंप्लीट कर चुकी हूँ और इसके साथ ही अभी history की क्लासेस मैं प्रोवाइड करवा रही हूँ, वो भी लगभग बहुत जल्द आपकी कंप्लीट हो जाएगी। और साथ में अभी हम लोग बिहार स्पेशल को शुरू किए क्योंकि यह आप खासकर bpscteacher वाले एग्जामिनेशंस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है, यह जरूरी क्लास थी, इसीलिए मैं इसको शुरू की हूँ। चलिए तो क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, बिहार के निम्न जिलों में से किस जिलों में ही <clears throat> पिडमोट स्वेप मिट्टी पाई जाती है? Option A Madhubani, option B है भागलपुर, ऑप्शन सी है पश्चिमी चंपारण, ऑप्शन डी है सीतामढ़ी, ऑप्शन ए उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी पश्चिमी चंपारण। <clears throat> बिहार के जो जिले हैं पश्चिमी चंपारण, इसमें जो है जो पिडमोट स्वेप मिट्टी पाई जाती है। ठीक है, इसके डिटेल्स को देखते हैं। बिहार के तीन प्र, बिहार में तीन प्रकार की मिट्टियां पाई जाती है। यह भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। बिहार में कितने प्रकार की मिट्टियां पाई जाती हैं? तो तीन प्रकार की पाई जाती है। पिडमोट दलदल मिट्टी जो कि पश्चिमी चंपारण जिले के पश्चिम उत्तर भाग में पाई जाती है। तराई मिट्टी जो कि नेपाल की सीमा के साथ राज्य के उत्तरी भाग में पाई जाती है तथा गांगेय जलोढ़ बिहार का मैदान गांगेटिक जलोढ़ दोनों नए और साथ ही पुराने से आच्छादित हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ब्राह्योनी हिल बिहार के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन ए है Gaya, option B Rohtas, option C Nalanda, option D Nawada, option A उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए गया। ब्रह्मयोनि हिल बिहार के गया जिले में स्थित एक पवित्र पहाड़ी है। इसका उल्लेख महाभारत और बौद्ध अभिलेखों में मिलता है। गया जिला फल्गु नदी के तट पर अवस्थित नगर है। ठीक है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए गया। ब्रह्मयोनि ब्रह्मयोनि हिल बिहार में के किस जिले में स्थित है? तो गया में है। ठीक है, आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी फतुहा के पास गंगा में मिलती है? ऑप्शन ए है सोन, ऑप्शन बी है पुनपुन, ऑप्शन सी है सकरी, ऑप्शन डी है बालन, ऑप्शन ए उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी पुनपुन। पुनपुन नदी छोटा नागपुर पठार पलामू झारखंड से निकलकर बिहार के औरंगाबाद जिले में प्रवेश करती है और पटना जिले के फतुहा के समीप गंगा में मिल जाती है। मोहर मोरहर व दरगाह पुनपुन की सहायक नदियां हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से बिहार का कौन सा भू आकृति खंड झारखंड के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? ऑप्शन ए है गंगा सोन विभाजन, ऑप्शन बी है अंग मैदान, ऑप्शन सी है मगध मैदान, ऑप्शन डी है मिथिला मैदान, ऑप्शन ई उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी मिथिला मैदान। बिहार की मिथिला मैदान का भू आकृति खंड झारखंड के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता, जबकि गंगा सोन विभाजन अंग मैदान और मगध मैदान का भू आकृति खंड झारखंड के सीम झारखंड के साथ सीमा साझा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। गंगा नदी की दियारा भूमि का नामकरण निम्नलिखित में से किससे संबंध है? ऑप्शन ए है दिया, ऑप्शन बी है डहर, ऑप्शन सी है देवरा, ऑप्शन डी है दायरा, ऑप्शन ए प्रयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए इसका सही जवाब है दिया। गंगा नदी की दियारा भूमि का नामकरण दिया से संबंध है। दियारा भूमि का वह टुकड़ा जो दशकों से रेत के जमाव के परिणाम स्वरूप गंगा नदी के बीच में बना है। दियारा शब्द दिया से लिया गया है, जिसका अर्थ है मिट्टी का दीपक। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु बिहार के बिहार के भौगोलिक संकेत के रूप में पंजीकृत है? नहीं है। ध्यान रखिएगा, नहीं वाले को मैं बार बार कहती हूँ क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन लोग गलत कर देते हैं, नहीं और है पे ध्यान नहीं देते हैं। तो बिहार के कौन सी वस्तु बिहार के भौगोलिक संकेतक के रूप में पंजीकृत नहीं है? ऑप्शन ए जर्दालू आम, ऑप्शन बी है मूंगा रेशम, ऑप्शन सी है कटनी धान, ऑप्शन डी है महगी मगही पान और ऑप्शन ई उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ई। इसके डिटेल्स को देखते हैं। असम के मूंगा रेशम को जीआई टैग वर्ष 2007 में प्रदान किया गया था, जबकि 28 नवंबर 2017 के भौगोलिक संकेत जर्नल के अंक में बिहार के दर्जालू जर्दालू आम, कटनी धान, कतरनी धान तथा मगही पान का उल्लेख किया गया। अर्थात ये तीनों कृषि उत्पादन भौगोलिक संकेत के रूप में सूचीबद्ध है। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को।
बिहार में गंगा नदी से मिलने वाली सोन नदी का उद्गम स्थल है। ऑप्शन ए है हजारीबाग पठार, ऑप्शन बी है पलामू पठार, ऑप्शन सी है मालवा पठार, ऑप्शन डी है अमरकंटक पठार, ऑप्शन ए उपरोक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी अमरकंटक पठार। सोन नदी छत्तीसगढ़ के में अमरकंटक पहाड़ी के समीप से निकलती है और अंत में बिहार के पटना के समीप गंगा नदी से मिल जाती है। यह चार राज्यों से होकर प्रवाहित होती है, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश एवं बिहार। ठीक है, आगे देखते हैं। बिहार के निम्न प्रशासनिक विभागीय जोड़ों में से किस जोड़े से गंगा नदी नहीं बहती है? Option A Ganga Munger, sorry option A Darbhanga Munger, option B Purnia Bhagalpur, option C Tirhut Saran, option D Kosi Magadh, option A प्रयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी कोसी मगध। गंगा नदी अपनी यात्रा के क्रम में बक्सर, भोजपुर, सारण, पटना, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, खगड़िया, मुंगेर, भागलपुर, कटिहार आदि जिलों में प्रवाहित होती है। इस प्रकार यह कोसी मगध जोड़े से जोड़े में से किसी से भी प्रवाहित नहीं होती है, तो विकल्प डी इसका सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार राज्य में गंगा नदी के किनारे स्थित जिलों की संख्या है। ऑप्शन ए इक्कीस, ऑप्शन बी है सत्रह, ऑप्शन सी है बारह, ऑप्शन डी है छः, ऑप्शन ए उपरोक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी बारह। बिहार राज्य के बारह जिले गंगा नदी के तट पर अवस्थित है, जिसमें सारण, बक्सर, भोजपुर, पटना, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, लख लखीसराय, मुंगेर, खगड़िया, भागलपुर व कटिहार शामिल हैं। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन पूछा जाता है और देखिए पूछा भी गया है। तो बिहार राज्य के में गंगा यानी कि बिहार राज्य में गंगा नदी के किनारे स्थित जिलों की संख्या टोटल कितनी है? तो बारह है, बारह है। बारह जिला जो है जो गंगा नदी के किनारे स्थित है बिहार राज्य में। ध्यान रखिएगा, मैं रिपीट कर रही हूँ, बारह जिला है जो गंगा नदी के किनारे स्थित है बिहार में। और वह बारह जिले का नाम देख लीजिए, मैं रिपीट कर रही हूँ दोबारा से, सारण, बक्सर, भोजपुर, पटना, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, लखीसराय, मुंगेर, खगड़िया, भागलपुर व कटिहार शामिल है। यह बारह जिले जो है जो गंगा नदी के किनारे स्थित है। चलिए आगे, बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी है? ऑप्शन ए है भागलपुर, ऑप्शन बी है कटिहार, ऑप्शन सी है पटना, ऑप्शन डी है बेगूसराय, ऑप्शन ई उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी पटना। गंगा नदी बिहार के 12 जिलों में से होकर गुजरती है, जिसमें गंगा की सर्वाधिक लंबाई पटना में निन्यानवे किलोमीटर है। देखिए किलोमीटर भी ध्यान रखिएगा। तो बिहार से जो क्रॉस करती है, जिसमें पटना की लंबाई है, पटना में जो गंगा नदी जो क्रॉस करी इसकी लंबाई है पटना की निन्यानवे किलोमीटर। दूसरे स्थान पर भागलपुर आता है, जहां गंगा नदी संतानवे किलोमीटर में है। ठीक है, तो पहले स्थान पे हमारा भागलपुर आएगा, सॉरी पटना आएगा, जिसका है कितना है तो निन्यानवे किलोमीटर है। ठीक है, निन्यानवे किलोमीटर है। और दूसरे स्थान पे आ जाएगा हमारा भागलपुर संतानवे किलोमीटर। तो ध्यान रखिएगा, बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी है तो पटना में निन्यानवे किलोमीटर में फैली है। ठीक है, आगे बिहार में प्रवाहित होने वाली निम्न नदियों में से उत्तर की ओर प्रवाहित होने वाली कौन सी नदी है? ऑप्शन ए है बागमती, ऑप्शन बी है कमला, ऑप्शन सी है कोसी, ऑप्शन डी है गंडक, ऑप्शन ई उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ई उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। दिए गए विकल्पों में से कोई भी नदी उत्तर दिशा की ओर प्रवाहित नहीं होती है नदी, बल्कि ये नदियां उद्गम स्थल से दक्षिण दिशा की ओर प्रवाहित होती हुए होते हुए सहायक या उपसहायक नदी के रूप में अंततः गंगा में मिल जाती है। सोन, पुनपुन आदि नदियां उद्गम स्थल से उत्तर दिशा की ओर प्रवाहित होते हुए गंगा में मिल जाती है। ठीक है, आगे देखते हैं। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? ऑप्शन ए है घाघरा, ऑप्शन बी है गंगा, ऑप्शन सी है कोसी, ऑप्शन डी है सोन, ऑप्शन ई प्रयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी कोसी। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो कोसी को। ठीक है, कोसी नदी एक सीमा पारीय नदी है जो नेपाल एवं भारत से होकर प्रवाहित होती है, इसे बिहार का शोक कहा जाता है। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार उत्तर बिहार की जलवायु किससे प्रदर्शित की जाती है? ऑप्शन ए C W G, option B है ए डब्ल्यू, ऑप्शन सी है सी ए डब्ल्यू और ऑप्शन बी है सी बी डब्ल्यू। ऑप्शन ए प्रयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। इसका सही जवाब होगा option A C W G.
सी डब्ल्यू जी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी भी आई मानिएगा इस क्वेश्चन को, क्योंकि यह क्वेश्चन आपका पिछले बार के पीजीटी वाले एग्जामिनेशंस में भी पूछी गई क्वेश्चन है। Same question PGT examinations geography की जो पीजीटी एग्जामिनेशंस हुई है इसकी मैं क्वेश्चन देखी, उसमें यह सेम क्वेश्चन पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार उत्तर बिहार की जलवायु को किसके द्वारा प्रदर्शित की जाती है? तो सी डब्ल्यू जी के द्वारा प्रदर्शित की जाती है, सी डब्ल्यू जी। ठीक है, चलिए इसके डिटेल्स को देखते हैं। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार उत्तर बिहार की जलवायु को सी डब्ल्यू सी डब्ल्यू जी से प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन में तो यहाँ सी डब्ल्यू जी दिया गया और यहाँ सी डब्ल्यू ए दिया गया है, तो कुछ मिसप्रिंट हुआ है, सी डब्ल्यू जी होना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं। बिहार के किस कृषि जलवायु क्षेत्र में सबसे अधिक जिले हैं? ऑप्शन है उत्तर पूर्वी, ऑप्शन बी है उत्तर पश्चिमी, ऑप्शन सी है दक्षिण पूर्व और ऑप्शन डी दक्षिण पश्चिम, ऑप्शन ए उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी उत्तर पश्चिम। बिहार के उत्तर पश्चिम यानी कि बिहार के किस कृषि जलवायु क्षेत्र में सबसे अधिक जिले हैं? तो बिहार के उत्तर पश्चिम वाले जो क्षेत्र है, कृषि जलवायु के क्षेत्र है जहाँ सबसे अधिक जिले हैं। ठीक है, देखिए इसके डिटेल्स को देखते हैं। बिहार की कृषि जलवायु क्षेत्र चार में आता है, जिसे मध्य गंगा का मैदानी क्षेत्र कहा जाता है। मिट्टी के लक्षण, वर्षा, तापमान एवं भूभाग के आधार पर बिहार को तीन उप प्रदेशों में यथा उत्तर पूर्व, उत्तर पश्चिम जलोढ़ मैदान तथा दक्षिण बिहार जलोढ़ मैदान में बांटा गया है। दक्षिण बिहार जलोढ़ मैदान को पुनः दक्षिण पूर्व ए तथा दक्षिण पश्चिम बी में वर्गीकृत किया गया है। उत्तर पश्चिम जोन में कुल बारह जिले शामिल हैं, जबकि उत्तर पूर्व जोन में आठ जिले शामिल हैं। दक्षिण बिहार जलोढ़ मैदान जोन में कुल सत्रह जिले शामिल हैं, जिसमें से दक्षिण पूर्व जोन ए में छह जिले तथा दक्षिण पश्चिम जोन बी में ग्यारह जिले शामिल हैं। इस प्रकार स्पष्ट है कि सर्वाधिक जिले उत्तर पश्चिम जोन में शामिल हैं। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग। मुजफ्फरपुर, दरभंगा तथा चंपारण जिलों में कौन सी मिट्टी अधिकांश पाई जाती है? ऑप्शन ए है काली मिट्टी, ऑप्शन बी है नवीन जलोढ़क, ऑप्शन सी है प्राचीन जलोढ़क, ऑप्शन डी है लाल मिट्टी और ऑप्शन ई है उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी नवीन जल, जलोढ़क। ठीक है, दरभंगा, मुजफ्फरपुर एवं चंपारण जिलों में नवीन जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती आदि नदियां द्वारा प्रत्येक वर्ष बाढ़ के पानी से लाए गए मलबों, गाद के निक्षेपों से नवीन जलोढ़ मिट्टी खादर का निर्माण होता है। यह मिट्टी धान, गेहूं, पटसन, गन्ना जैसे फसलों के उत्पादन में सहायक होती है। आगे देखते हैं, बिहार का सर्वाधिक जूट उत्पादक जिला है। Option A Siwan, option B है गया, ऑप्शन सी है वैशाली, ऑप्शन डी है पूर्णिया, ऑप्शन ए उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी पूर्णिया। बिहार के सर्वाधिक जूट उत्पादक जिला है पूर्णिया। बिहार के सर्वाधिक जूट उत्पादक जिला पूर्णिया, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। और ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन होगा, इसके डिटेल्स को देख लेते हैं। उपर्युक्त दिए गए विकल्पों में से जूट का सर्वाधिक उत्पादन बिहार राज्य के पूर्णिया जिले में होता है। जूट के की खेती बिहार के आर्द्र क्षेत्र में होती है। इसकी उपज के लिए उच्च आर्द्र, उच्च तापमान, उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी, हल्की वर्षा 105 से 115 मिमी आवश्यक है। आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार बिहार में सर्वाधिक जूट उत्पादन, भारत में सर्वाधिक जूट उत्पादन पश्चिम बंगाल राज्य में होता है। पश्चिम बंगाल का कुल जूट उत्पादन का इक्यासी पॉइंट जीरो जीरो प्रतिशत, असम आठ पॉइंट सात एट प्रतिशत तथा बिहार सात पॉइंट नौ चार प्रतिशत करता है। बिहार का जूट उत्पादन में तीसरा स्थान है। अच्छा, यानी कि पूरे भारत में देखा जाए तो बिहार का तीसरा स्थान है। और बिहार में सर्वाधिक जूट उत्पादन कहाँ होता है तो पूर्णिया में होता है। और पूरे भारत में अगर पहला स्थान जूट उत्पादन में देखा जाए तो पश्चिम बंगाल का, दूसरा स्थान असम का है और तीसरा स्थान है बिहार का। तो चलिए क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि यह क्लास आप लोग के लिए लाभप्रद साबित होगा। आप लोग अच्छे से क्लास देखिए, समझने की कोशिश कीजिए, स्किप मत कीजिए। और एक बार में आपको समझ कम आता है तो आप चाहें तो रिपीट करके क्लासेस को देख सकते हैं, इससे आपकी समझ बढ़ेगी, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा और आपको आंसर लॉन्ग टाइम तक ध्यान रहेगा, क्योंकि किसी भी चीज़ को अगर आप रिवाइज कर लेते हैं तो वह आंसर आपके लिए लॉन्ग टाइम आपके साथ रहता है, आपका अपना हो जाता है। इसीलिए आप लोग हो सके तो क्लास को रिपीट करके भी देख सकते हैं। पहली बार आप नॉर्मल स्पीड में देखिए, उसके बाद आप स्पीड बढ़ा के भी देखेंगे तो आपको कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होता चला जाएगा और क्वेश्चन का आंसर आपको ध्यान में आता चला जाएगा। इसी तरीके के रोजाना इंपॉर्टेंट क्लास की सीरीज पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल AV Academy को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। और दोस्तों, आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते तो साथ साथ लाइक भी जरूर करें, बेल आइकन को दबा दें और ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलता रहे। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि आपका और हमारा यह चैनल AV Academy आगे ग्रोथ कर सके। Thanks for watching my video.